ये है एबीबी नियूज आपको रखे आगे एबीबी नियूज पर दिन भर की बड़ी खबरे प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी ने आज कंपनी सेकेटरी के कारिक्रम में बोलते हुए अर्थिवेवस्था से जोड़े एक-एक मुद्दे पर आकडों के साथ आलोचिकों को जवाब दिया प्रधान मोधी ने कहा कि पिछली सरकार में आठ बार ऐसे मौके आए जब विकास दर 5.7 या उससे नीचे गिरी थी पिएम मोधी ने पिएफ के आकडों का हवाला देकर इस आलोचना को भी खारिच किया कि देश में नौकरियों में कमी आई है पिएम ने कहा कि अगर व्यापारियों को दिक्कत है तो GST काउंसिल इसकी समीक्षा करेगी आज क्रेडिट पॉलिसी में नीती गत दरों में कटोती का कोई एलान नहीं किया गया है रेपोरेट 6 फीसद पर बरकरार है रिजर्व बैंक की गवर्नर उलजित पटेल की अगवाई वाली मौदरिक नीती समिती ने रेपोरेट में कोई कमी नहीं की रिवर्स रेपोरेट भी बिना बदलाओ के 5.75 फीसद पर ही बना हुआ है हाला कि SLR 0.5 फीसद घटा कर 19.5 फीसद कर दिया गया है दरों में कमी नहीं होने से बैंकों के कर्स सस्ते होने की उम्मीदे पूरी नहीं हुई है इलहाबाद हाई कोड ने योगी सरकार के उस फैसले पर मुहर लगा दी है जिसमें सरकार ने सभी मदर्सों में राश्ट्रुगान गाना अनिवारे कर दिया था कोल्ट ने कहा है कि राश्ट्रुगान और राश्टुद्वच का सम्मान करना समवैधाने करतव्य है जाती धर्म और भाशा के आधार पर इसमें भेद नहीं किया जा सकता इसी साल 6 सितंबर को राश्ट्रुगान गाने और तिरंगा फैराने का आदेश दिया था इसके खिलाफ अला उल मुस्तफा ने इलहाबाद हाई कोड में याजिका दाखिल की थी पंचकुला कोड में रामरहीम की करीबी हनीपरीत को 6 दिन की पुलिस रिमान में भेज दिया गया है पंचकुला पुलिस ने कोड से हनीपरीत की 14 दिन की रिमान मांगी थी लेकिन कोड ने 6 दिन के लिए हनीपरीत को पुलिस रिमान में भेजा है रामरहीन की सजा से पहले पंचकुला में जो हिंसा भड़की थी उसके पीछे हनी प्रीद का हाथ होने का आरोप है महंगे पेट्रोल पर घिरी मोधी सरकार ने अब राजियों से पाच पीसद वैट कम करने को कहा है पेट्रोल और डीजल के पाद अब आम जनता के लिए एक और राहत की खबर है मोधी सरकार ने त्योहारों के सीजन में लोगों को सस्ती डाल देने का फैसला किया है सरकारी बफर स्टॉक में तालों की प्रचुरता को देखते हुए सरकार की तरफ से ये फैसला किया गया है सरकार के पास फिलाल 18 लाग टन का बफर स्टॉक है इसमें से 60,000 टन डाल खुले बाजार में जारी की जा चुकी है